हेलो स्टूडेंट्स, मैं Rk Sagar स्वागत करता हूं आपका एक बार फिर से आपके अपने यूट्यूब चैनल में, जिसका नाम है Rk Sagar Unique Study. तो स्टूडेंट्स, आज की क्लास में जो क्लास ट्वेल्थ के विद्यार्थी हैं बोर्ड के बायोलॉजी के, उनका जो प्रैक्टिकल होगा उसमें जो जीवों का वर्गीकरण आता है उसी की जो क्लासिफिकेशन है वो मैं कराने वाला हूँ। उसका जो वर्क है, प्रैक्टिकल वर्क मैं ऑलरेडी करा चुका हूँ, वहाँ पर जो क्लासिफिकेशन है, वर्गीकरण है, वो छूट गया था। तो आज की इस वीडियो में जो जीव हैं, चार जो जीव थे, उन चारों के चारों जीवों का जो वर्गीकरण है मैं आपको कराऊंगा। तो आप क्या करेंगे, आप इस वीडियो को देख करके जो क्लासिफिकेशन है उसे वहाँ पर लिख लेंगे, कर लेंगे जहाँ पर आपने वो स्पेस छोड़ा हुआ था। ओके, प्रत्येक जीवधारी के नीचे ही उसका वर्गीकरण करें, वहाँ पर आपको उसका जो नाम है वो मिल जाएगा ना। जैसे कि पहला ही इसमें वर्गीकरण है वो है मेंढक का, ठीक है। तो मैंने लिखा है पहले हेडिंग इसमें classification of organisms, अर्थात जीवों का वर्गीकरण। तो सबसे पहले मैं आपको जो मेंढक है इसका जो वर्गीकरण है वो बता रहा हूँ, आपको ये याद भी करने हैं। तो देखिए स्टूडेंट्स, जो मेंढक का वर्गीकरण है उसमें सबसे पहले आप लिखोगे किंगडम। किंगडम को हम कहते हैं हिंदी में जगत, ओके। और किंगडम आप जानते हैं मेंढक का होता है एनिमल, अर्थात ही जंतु होता है, ओके। फिर है फाइलम अर्थात संघ। इसका जो फाइलम होता है वो होता है कोरडेटा, ओके। हिंदी में भी आप ऐसे लिखेंगे कोरडेटा, ओके। इंग्लिश और हिंदी दोनों में ही सेम होता है। क्लास अर्थात वर्ग, इसका जो क्लास है या वर्ग है वो होती है एम्फीबिया, या हिंदी में कहें उभयचर। ऑर्डर अर्थात गण, गण उसका होता है एन्यूरा। जीनस अर्थात वंश, ये होता है इसका राणा। स्पीसीज अर्थात जाति, ये होती है इसकी टिग्रीना, ओके। एक बात आपको यहाँ पर जो है याद रखनी है कि जो स्पीसीज नेम है उसे आप स्मॉल लेटर से शुरू करेंगे, ओके। और जो जीनस है उसे आप कैपिटल लेटर से ही लिखेंगे, ओके। बाकी सारा आपको कैपिटल लिखना है, लेकिन जो स्पीसीज नेम है वो किससे लिख रहा है, स्मॉल लेटर से लिखना है, ओके। क्योंकि जो स्पीसीज नेम होता है वो स्मॉल लेटर से ही लिखा जाता है, ओके। बाकी जो जीनस होता है वो कैपिटल लेटर से लिखा जाता है, क्लियर। तो ये हो गया मेंढक का क्लासिफिकेशन। तो आप यहाँ तक जो है स्क्रीनशॉट ले लीजिए। अब मैं आपको जो नेक्स्ट है रोहू, उसका क्लासिफिकेशन कराने वाला हूँ। आइए देखिए बच्चों, देखते हैं नेक्स्ट रोहू।
अर्थात लेबियो। तो इसका जो किंगडम होता है अर्थात जगत होता है वो एनिमलिया आप ही को पता, सभी को पता है। देखिए जितने भी ये जीव हैं इनका जो किंगडम होगा सब सभी का क्या होगा, एनिमलिया होगा। ओके, फाइलम इसका क्या होता है, कोर्डेटा होता है। क्लास ओस्टिकथीज। ओके, क्या होगा, ओस्टिकथीज लिख लेना या फिर ओस्टाइकथीज क्या लेना इसको। ओके, तो ये आपको नाम पता होना चाहिए, इनकी स्पेलिंग पता होनी चाहिए और आपको जो ये नाम है इंग्लिश में ही लिखने हैं, याद करने हैं। और जो आपका प्रैक्टिकल वर्क होगा ओके बोर्ड का, उसमें भी आपको जब इनका क्लासिफिकेशन अगर आप लिखते हैं तो ये इसको इंग्लिश में ही लिखें। ओके, तो ओस्टिकथीज या ओस्टाइकथीज इसे आप कह सकते हैं। ओके, तो क्लास इसकी हो गई ओस्टिकथीज या ओस्टाइकथीज। ऑर्डर हो गया इसका सिप्रीनीफॉर्म्स। क्या हुआ, सिप्रीनीफॉर्म्स। ओके, इसका जो उच्चारण है वो आपको आना चाहिए। ऑर्डर एक बार फिर से सुनिए, सिप्रीनीफॉर्म्स, जीनस लेबियो, स्पीसीज रोहिता। ओके, तो आपको पता है जो कोई भी जीव होता है, है ना, उसमें एक तो नाम होता है जो उसकी जाति को प्रदर्शित करता है और एक करता है किसको, उसके वंश को। ओके, तो जो रोहू का इस प्रकार से वैज्ञानिक नाम हो जाएगा वो हो जाएगा लेबियो रोहिता। ओके, उसी प्रकार से यदि मैं मेंढक की बात करूं, मेंढक का नाम हो जाएगा राना टिग्रीना। इनके आपको वैज्ञानिक नाम भी याद रखने हैं। ओके, राना टिग्रीना किसका नाम हो जाएगा, मेंढक का, राना टिग्रीना। ओके, तो जो जीनस होगा, ओके, और जो क्या होगा, स्पीशीज होगा, इन दोनों को मिलाकर के क्या बनता है, किसी भी जीव का वैज्ञानिक नाम बनता है। ओके, ठीक है, तो जैसे अगर आपसे पूछे रोहू का वैज्ञानिक नाम तो आप कहोगे लेबियो रोहिता। समझ में आ रहा है ना। और ये आपको पता होना चाहिए कि इसका वैज्ञानिक नाम क्या है। जैसे मेंढक का होता है राना टिग्रीना, बहुत ही मोस्ट है, क्लियर। और इनकी सबकी स्पेलिंग आपको पता होनी चाहिए, इनकी प्रैक्टिस कर लेना, क्लासिफिकेशन याद करके इसको लिख लिख करके देखना है आप लोगों को, ठीक है। नहीं आप डेफिनेटली गलत करोगे वहाँ पर स्पेलिंग्स में, फिर समस्या आ जाएगी आपको। चलिए देखते हैं आगे, स्क्रीनशॉट ले लीजिए, फिर देखते हैं नंबर तीन। देखिए स्टूडेंट्स, नंबर तीन है छिपकली। ओके, जिसे आप सभी जानते हैं, इंग्लिश में क्या कहते हैं, लिजार्ड हम इसे कहते हैं, इंग्लिश नाम भी याद कर लेना। तो देखिए इसका जो किंगडम होता है वो एनिमलिया ही होगा, आपको पता है। फाइलम कोर्डेटा होगा, क्लास रेप्टिलिया, इसकी जो क्लास है वो मस्ट है। आपसे पूछा जा सकता है कि जो छिपकली है उसकी क्लास कौन सी है या उसका वर्ग क्या है, तो आपको याद रखना है रेप्टिलिया। ओके, ऑर्डर स्क्वेमेटा, क्या नाम है ऑर्डर, स्क्वेमेटा, उच्चारण कर लेना ठीक इसको। ओके, कभी आप पर वहाँ पर उच्चारण ना हो, क्योंकि जो एग्जामिनर है इनको पूछ लेता है, ठीक है। आपसे ऐसे पूछ सकता है कि जो छिपकली है, छिपकली का जो ऑर्डर है या गण है, आपको पता है ऑर्डर को हिंदी में हम गण कहते हैं। ओके, तो ऑर्डर क्या है, तो आप कहेंगे, आप बताएंगे स्क्वेमेटा, स्पेलिंग आपको याद रखनी है, ठीक है।
जीनस, तो जीनस हो जाएगा इसका हेमीडैक्टाइटल्स। ओके, हेमीडैक्टाइल्स है ना, तो क्या कहेंगे आप इसका जीनस को? हेमीडैक्टाइल्स। ठीक है, स्पीसीज फ्लेविविरिडिस, स्पीसीज क्या कहेंगे? फ्लेविविरिडिस, या आप फ्लेविवाइरिडिस भी कह सकते हैं। ओके, या तो आप कहें फ्लेविविरिडिस या कहें फ्लेविवाइरिडिस। ओके, स्पीसीज। तो इस प्रकार से छिपकली का हो गया। सबकी स्पेलिंग आपको याद कर लेनी है। और एक बात मैं आपको बताना चाहूँगा, चलिए पहले आप यहाँ तक स्क्रीनशॉट ले लीजिए, ले लिया स्क्रीनशॉट। चलिए आगे चलते हैं, नंबर फोर एस्केरिस। तो देखिए बच्चों, अगला है एस्केरिस। ओके, किंगडम होता है इसका भी एनिमलिया, फाइलम होगा इसका एस्कलमेंथीज। क्या होगा? एस्केहेलमिन्थीज। ओके, एस्केहेलमिन्थीज। क्लास निमेटोड। ओके, क्या होगी क्लास? निमेटोड। निमेटोड नहीं कहोगे, nematode. Order Ascaridia, genus Ascaris, species Lumbricoides. क्या होगी स्पीसीज? लुम्ब्रिकोइडिस। अगर आपसे पूछे कि जो एस्केरिस है इसका जीव वैज्ञानिक नाम बताइए, तो आप बताएंगे एस्केरिस लुम्ब्रिकोइडिस। ओके, इसमें जो एस्केरिस नाम है वो उसके जीनस अर्थात वंश को प्रदर्शित कर रहा है, और जो लुम्ब्रिकोइडिस है ये इसकी जाति अर्थात स्पीसीज को प्रदर्शित कर रहा है। ओके, तो एक बात और, आपको क्या करना है, इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना है, क्योंकि इस पर ऐसी इन्फॉर्मेशन आपको और भी मिलने वाली है, और खास साथ ही साथ कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो हैं बायोलॉजी के वो भी आपको इस पर मिलने वाले हैं। ओके, तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लेना। साथ ही साथ जो स्टूडेंट हैं जिन्हें नहीं पता है कि इस पर ये वीडियो आई है, उनको ज़रूर बताएं, उनके पास तक वीडियो को ज़रूर शेयर कर देना। उनसे कहना कि ये जो क्लासिफिकेशन अपनी कॉपी में कर लें। ओके, नहीं तो फिर प्रॉब्लम हो जाएगी अगर आप इसको कॉपी में नहीं लिखेंगे, क्योंकि एग्जाम में आपको अवश्य ही ये जो क्लासिफिकेशन अर्थात वर्गीकरण है इसे लिखना है। ठीक है, तो बच्चों क्या करना है आप लोगों को, चैनल को सब्सक्राइब करना है, क्योंकि इस पर आपको कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस की वीडियो मिलने वाली है। साथ ही साथ आपको उनके उत्तर भी मिलेंगे, आंसर भी मिलेंगे। ठीक है दोस्तों, तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत। पढ़ते जरूर रहिए और अपना ख्याल रखिए।